हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल झारखंड एजुकेशन में। फ्रेंड्स, आप सभी के डिमांड पर मैं आप लोगों के लिए Jharkhand GK का क्लास इस चैनल के माध्यम से देने वाला हूं, जो 7th JPSC के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। और जो भी वीडियो आप लोगों को मिलेगी वह जेपीएससी के सिलेबस के अकॉर्डिंग रहेगा और यहीं से आपको एग्जाम में प्रश्न देखने को मिलेगा। फ्रेंड्स, आप लोग को बता दें कि मैं जो कि एक वीडियो में थ्योरी थ्योरी का वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड करूंगा और इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो होगा तो उसी से रिलेटेड जो है कि आप लोग को एमसीक्यू के रूप में आप लोग को बताऊंगा, जो कि एग्जाम में जो कि पिछले एग्जाम में वो जो कि यहाँ मतलब जिस भी टॉपिक का मैं लूँगा उससे जो कि एग्जाम में पूछा गया है या फिर आपके जो भी मतलब एग्जाम होना है उसमें जो कि पूछे जाने की संभावना रहेगा, वैसा ही प्रश्न आप लोग को प्रोवाइड किया जाएगा। और फ्रेंड्स, अगर आपका कोई भी मतलब आगे चलकर कोई सुझाव होगा या फिर डाउट होगा तो फ्रेंड्स आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा और मतलब जो भी सुझाव होगा। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं मुंडा शासन व्यवस्था के बारे में, जहां से एक प्रश्न जो है कि दो मार्क्स का एग्जाम में पूछा जाएगा और इस वीडियो से कतई बाहर नहीं जाएगा। और फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा और चैनल में पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आगे जो भी वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, ज़्यादा समय वेस्ट न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सबसे पहले आप लोग को बता दें कि हम यहाँ पर आज पढ़ने वाले हैं झारखंड का इतिहास में मुंडा शासन व्यवस्था। जैसा कि फ्रेंड्स आप सभी जानते होंगे कि झारखंड जो में जो है कि जनजाति बहुल्य प्रदेश है। झारखंड जो है कि जनजाति बहुल्य प्रदेश है और प्रत्येक जनजाति की जो होता है अपना अपना एक सामाजिक सांस्कृतिक विशेषता है और प्रशासनिक व्यवस्थाएं हैं। और ये जो व्यवस्थाएं होती है वह मतलब अतीत से लेकर जो है कि अभी वर्तमान समय तक जो है कि चलती आ रही है और इसका आज भी जो है कि कुछ न कुछ मतलब अपने क्षेत्रों में जो है कि महत्व मिलता है, देखने को जरूर से मिलता होगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आज हम देखने वाले हैं मुंडा शासन व्यवस्था। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स की क्या है कि मुंडा जो है झारखंड में कोलोरियन समूह की एक सशक्त एवं शक्तिशाली जनजाति है और इसे प्रजातीय दृष्टि से प्रोटो ऑस्ट्रोलॉइड समूह में रखा जाता है। फ्रेंड्स, यहाँ पर झारखंड का जो मतलब मुंडा जनजाति है फ्रेंड्स, यह जो कोलेरियन समूह का एक सशक्त एवं शक्तिशाली जनजाति है और इसका जो मतलब प्रजाति दृष्टि से अगर देखा जाए तो इसे मतलब प्रोटो ऑस्ट्रोलॉइड मतलब प्रोटो ऑस्ट्रोलॉइड समूह में जो कि रखा जाता है। यह क्वेश्चन जो कि फ्रेंड्स बहुत बार जो कि पिछले एग्जाम में भी यह पूछा गया कि किस प्रजाति में रखा जाता है, तो यहाँ पर आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट यहाँ पर बात करें फ्रेंड्स तो यहाँ पर विचारधारा कुछ दिया गया था। तो प्रथम विचारधारा के अनुसार जो है कि इनका मूल भूमि जो है कि तिब्बत माना जाता है, यानी जो मुंडा जो होते हैं उनका जो मूल भूमि जो है कि तिब्बत माना जाता है। जबकि दूसरा विचारधारा के अनुसार अगर देखा जाता है तो यह भारत के दक्षिण पश्चिम में चलकर आर्यों के दबाव में जो है कि मध्य प्रदेश में आए और वहाँ से मतलब क्या हुआ कि बाद में जो है कि झारखंड के क्षेत्र में इनका प्रवेश हुआ। मध्य प्रदेश में आर्यों के दबाव में आए फ्रेंड्स और वहाँ से जो है कि धीरे धीरे कर कर क्या हुआ कि झारखंड के प्रदेश में जो है कि इनका प्रवेश हुआ और झारखंड में जो है कि आकर यह बस गए। और नेक्स्ट यहाँ पे फ्रेंड्स बात करें कि एक अन्य विचारधारा के अनुसार जो है कि यह भारत के दक्षिण पूर्वी भाग से झारखंड में प्रवेश किया तथा असुर जनजाति को पराजित कर उनके निवास स्थल झारखंड पर आधिपत्य जो है कि स्थापित किया। कौन से जनजाति को? तो असुर जनजाति को। जो मुंडा जनजाति था फ्रेंड्स वह असुर जनजाति को पराजित कर दिया और पराजित करने के बाद जो उनका निवास स्थल था झारखंड में उसे पर जो है कि आधिपत्य कर दिया और वहाँ पर मतलब जो है कि अपना जो है कि स्थान जो है कि यहाँ पर मतलब आकर जो है कि जो भी मुंडा जनजाति थे यहाँ पर आकर रहने लगे। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पे बात करें फ्रेंड्स तो मुंडा की अपनी भाषा है जिसे मुंडारी कहते हैं। जो मुंडा जो जात जनजाति है इसका जो मतलब एक भाषा होता है, अपना एक भाषा है जिसे हम लोग मुंडारी कहेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जितना भी रेड कलर का आप लोग को दिख रहा होगा इस पॉइंट पर जो कि आप लोग को ज़्यादा फोकस करना है, क्योंकि एग्जाम से आप लोग को यहीं से मतलब देखने को मिलेगा और यही प्रश्न जो है कि आप लोग को मतलब याद कर लेना होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप बताया गया कि मतलब ए, कि मुंडा जो का जो अपना एक भाषा होता है जिसको हम लोग क्या कहते हैं, मुंडारी कहते हैं। और यह भाषा जो है कि ऑस्ट्रो एशियाटिक भाषा परिवार के अंतर्गत गत आती है। कौन से भाषा के अंतर्गत आती है? तो ऑस्ट्रो एशियाटिक भाषा परिवार के अंतर्गत जो कि यह मुंडारी भाषा आती है। और मुंडारी भाषा को होडो जोगर भी कहा जाता कहते हैं। यानी मुंडारी जो है, सॉरी मुंडा जो है कि अपनी भाषा को, मुंडा अपनी भाषा को होडो जो जगर भी कहते हैं, होडो जगर भी कहते हैं ना, जो उनका भाषा है उसे जो है कि होडो जगर भी कहते हैं। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे देखें फ्रेंड्स तो यह जनजाति मुख्य रूप से जो है कि झारखंड के हजारीबाग, खूंटी, सिमडेगा, गुमला, संथाल परगना, गिरिडीह और सिंहभूम में जो है कि यह मुख्य तौर से जो है कि आप लोग को देखने को मिलेगा। और इन जो है कि जिलों में जो है कि मुंडा जनजाति आप लोगों को ज़्यादातर देखने को मिलेंगे। और बता दें फ्रेंड्स कि जो मुंडा में गांव में जो है कि तीन विशेष स्थल होते हैं। जो मुंडा का जो गांव होता है उसमें तीन विशेष स्थल होते हैं, सरना, अखाड़ा और शासन। और ये तीनों से फ्रेंड्स जो है कि प्रश्न पूछे जाते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं सरना, अखाड़ा और क्या है शासन। सरना क्या होता है? तो सरना जो है फ्रेंड्स जहाँ पर ग्राम देवता जो है कि निवास करते हैं, यानी कि मुंडा का जो ग्राम देवता निवास करते हैं उसको सरना कहा जाता है। और यहाँ पर अखाड़ा क्या है? तो अखाड़ा जो है कि पंचायत की बैठक जहाँ पर होती है फ्रेंड्स, मुंडा जनजाति का जो पंचायत का जो बैठक होता है उसको अखाड़ा कहते हैं लोग। और रात्रि के रात्रि में क्या होता है कि युवक युवतियाँ जो है कि एकत्र होकर जो है कि उस अखाड़े पर क्या करते हैं, नाचते गाते हैं, ठीक है ना। और नेक्स्ट यहाँ पर है फ्रेंड्स शासन, यानी जो तीन व्यवस्था था एक शासन है। तो शासन क्या होता है? तो समाधि स्थल होता है यह, यह जो मतलब देख रहे हैं शासन क्या है, समाधि स्थल होता है। और यहाँ पर क्या होता है कि शवों को दफनाया जाता है, जो भी शव होता है उस शव को दफनाया जाता है। और समाधि स्थल पर पत्थर के सील रखे जाते हैं जिसे शासन दीरी कहा जाता है। जो पत्थर के सील रखे जाते हैं उसको शासन दीरी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? शासन दीरी कहा जाता है। और फ्रेंड्स यहाँ पर मुंडा जनजातीय गांव में युवागिरी को गीती ओड़ा कहा जाता है। जो मुंडा जनजाति गांव में जो युवागिरी होता है उसको गीती ओड़ा कहा जाता है। क्या कहा जाता है फ्रेंड्स? तो गीती ओड़ा, ठीक है फ्रेंड्स, इसे याद रखिएगा। यह भी क्वेश्चन जो कि बहुत बार यहाँ से जो कि पूछा गया है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे बात करें फ्रेंड्स की झारखंड क्षेत्र में जब मुंडाओं का प्रवेश हुआ तो आजीविका के लिए वनों को साफ सुथरा कर कृषि कार्य करने लगे और अस्थायी निवासी के रूप में जो है कि स्थापित हुए।
और बता दें फ्रेंड्स कि उनका जो है कि धीरे धीरे क्या हुआ, इस तरह से स्थापित होने के बाद जो है कि अपना खेत बनाने लगे, अपना निवास स्थान बनाने लगे। और जो उनके द्वारा जो बनाया गया खेत होता था वह खेत को जो है कि कूट खूंट कट्टी खेत कहा जाता था। यानी जो मुंडाओं के द्वारा जो बनाया गया खेत होता था वह खूंट कट्टी खेत होता था और उनके द्वारा जो बसाया गया गांव होता था वह खूंट कट्टी गांव होता था। ये याद रखिएगा, खूंट कट्टी खेत और खूंट खूंट कट्टी गांव होता है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे आगे देखते हैं कि खेत बनाने वाले को खूंटीदार कहा जाता है। जो लोग मतलब खेत बनाते थे उसको खूंटी खूंट कट्टीदार कहा जाता है। और खूंट का अर्थ होता है फ्रेंड्स एक परिवार ना, खूंट का अर्थ अगर देखा जाए तो एक परिवार होता है। ठीक है, तो यहाँ पर जो है कि खूंट का अर्थ हो गया एक परिवार और खूंट कट्टीदार गांवों को जो है कि मिलाकर पढ़ा का निर्माण हुआ है। यानी कि जो भी अगर पूछा जाए फ्रेंड्स कि पढ़ा का निर्माण कैसे हुआ है, तो पढ़ा का निर्माण जो खूंट कट्टीदार जो गांव को मिला दिया जाता है तो वहां पर जो कि पढ़ा का निर्माण होता है। यानी मुंडाओं का जो मतलब खूंट कर कर जो मतलब गाँव को बनाया जाता है, मिलाया जाता है, तो मिला कर कर जो निर्माण होता है उसी को हम लोग बोलते हैं पढ़ा। ठीक है, चलिए आगे अगर बढ़ते हैं फ्रेंड्स तो यहाँ पर देखिएगा कि मुंडा जनजातियों में से प्रत्येक गांव का एक पंचायत होता है जिसका प्रमुख मुंडा कहा जाता है। यानी कि जो भी मतलब मुंडा जनजाति होता है वो प्रत्येक गांव का एक पंचायत होता है जी। और पंचायत में क्या है कि एक प्रमुख होता है, जो प्रमुख होते हैं उसको मुंडा कहा जाता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इस तरह से प्रश्न पूछा जाता है कि जो मुंडा जनजाति का जो पंचायत होता है इसमें जो है कि जो प्रमुख होते हैं उसे क्या कहा जाता है, तो मुंडा कहा जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए आगे यहाँ पर बताया गया फ्रेंड्स कि ऐसे कई ग्राम पंचायतों को या गांवों को मिलाकर एक पट्टी बनाया जाता है, बनाया जाता था जिसका प्रमुख मानकी होता है। यानी कि पंचायतों को या गांवों को मिलाकर एक पट्टी बनाया जाता है। पट्टी बनाने के बाद जो मतलब जो भी तैयार होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, मानकी कहते हैं। क्या कहते हैं, मानकी। और अनेक पट्टियों को मिलाकर पढ़ा बनता है। अगर बहुत सारे पट्टी को मिला दिया जाता है तो यहाँ पर पढ़ा बन जाता है, जिसका प्रमुख जो होता है पढ़ा राजा कहलाता है। यानी पट्टियों को मिलाने के बाद जो पढ़ा बनता है फ्रेंड्स उसे जो है कि पढ़ा राजा कहा जाता है, उसे वह जो है कि पढ़ा राजा कहलाएगा। और पढ़ा में पढ़ा में जो है कि प्राय एक ही कुल के सदस्य होते हैं और पढ़ा का भी एक पंचायत होता है जो पढ़ा पंचायत कहलाता है। यानी जो पढ़ा जो होता है इसमें एक पंचायत होता है जिसको हम लोग पढ़ा पंचायत कहते हैं। ठीक है ना, चलिए आगे अगर बढ़ते हैं तो पढ़ा पंचायत में पांच कार्यपालक अधि कार्यपालक अधिकारी होते हैं। जो पढ़ा पंचायत होता है इसमें पांच कार्यपालक अधिकारी होते हैं। ये पांच कौन कौन है, तो एक दीवान होता है, एक ठाकुर होता है, एक पांडे, कर्ता और लाल। ये जो है कि पांच पद है, कार्यपालक अधिकारी पांच प्रकार के होते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं कौन कौन है। ठीक है ना फ्रेंड्स, यहाँ पर कुछ अन्य बात है फ्रेंड्स की आप लोग को बता दें कि पाहन क्या है। तो पाहन के बारे में अगर पूछा जाए तो यह मुंडाओं का हो मुंडाओं सॉरी यह मुंडा हो का पुजारी होता है। ठीक है ना। और यहाँ पर धार्मिक अनुष्ठान धार्मिक अनुष्ठानों, पर्व त्योहारों, शादी विवाह तथा ग्राम सभा की बैठक की इसकी प्रमुख भूमिका रहती है। यानी कि यह जो यहाँ पर देखा जाए तो भी मतलब पाहन जो होते हैं या जो भी मतलब पर्व त्यौहार होगा या फिर कोई शादी विवाह होगा या ग्राम सभा होगा तो इनका मतलब क्या होता है कि महत्वपूर्ण भूमिका होता है। किनका, तो यहाँ पर पाहन का, ठीक है ना। नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं महतो। तो महतो में क्या है कि यह मुंडा और पाहन का सहायक होता है और यह जो है कि मुख्य कार्यक्रम की सूचना को लोगों तक पहुंचाता है और यह वह तथा वह गांव को लोगों को पंचायत के नियमों से अवगत कराता है। यानी जो महतो होता है वह पाहन और मुंडा का सहायक होता है और यह क्या करता है फ्रेंड्स, तो यह जो है कि जो भी मतलब गांव का जो मतलब कुछ मुख्य कार्यक्रम जो होता है या फिर कुछ सूचना जो होता है उस सूचना को या कार्यक्रम को या लोगों को तक पहुंचाने का कार्य कौन करता है, तो महतो करता है, ठीक है ना। और गांव के लोगों को पंचायत के नियमों से भी महतो जो है कि लोगों को अवगत कराता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मतलब जो भी मतलब क्या बोलते हैं कि मुंडा शासन व्यवस्था से जो भी मतलब पॉइंट्स बन सकते थे, जो भी मतलब यहाँ पर एग्जाम के व्यू से पॉइंट व्यू से मतलब जो भी इंपॉर्टेंट रह सकता था वो सारे पॉइंट्स को मैंने यहाँ पर डिस्कस कर दिया। इससे ज़्यादा जो कि आप लोग को ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है, यहीं से जो कि आप लोग को प्रश्न देखने को मिल जाएगा। और फ्रेंड्स एक बार ज़्यादा अगर समझ में ना, ना आया हो तो आप एक जो एक बार जो है कि वीडियो को फिर से देख लीजिएगा। और नेक्स्ट वीडियो फ्रेंड्स इसी पर यहाँ पर जो आप लोग को जो थ्योरी के माध्यम से मतलब थ्योरी टाइप का जो ये वीडियो आप लोग को प्रोवाइड किया, इसी पर जो कि आप लोग को नेक्स्ट वीडियो जो कि एमसीक्यू में रहेगा, तो आप लोग को जो है कि वहाँ पर एमसीक्यू कर कर देख लेना है किस तरह से मतलब एग्जाम जो कि पूछे जाते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पर जो है यहाँ पर आप लोग को बताया, तो यही था यहाँ पर मुंडा शासन व्यवस्था से, इससे बाहर आप लोग को देखने को नहीं मिलेगा। और यहाँ से जो है कि एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा और वो भी दो मार्क्स का, ठीक है ना। तो I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर भी कीजिएगा ताकि और लोग भी जो है कि हमसे जुड़ सकेंगे और इसका लाभ ले सकेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट वीडियो का वेट आप कीजिए, आप लोगों को जो बहुत जल्द जो है कि इसका एमसीक्यू का वीडियो आप लोगों को सामने मिल जाएगा फ्रेंड्स। तो वीडियो को जरूर से लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा फ्रेंड्स। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।